Hello Everyone, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो 10 दमदार Roj Bole Jane Wale angrejivakya की सीरीज का Part-19 है। इस सीरीज के हर एक पार्ट में हम बड़े ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। सो गाइज, आज का हमारा फर्स्ट सेंटेंस है लो आ गई मुसीबत। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, सोचिए। गाइज, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे here comes the trouble. Here comes the trouble. Trouble means मुसीबत। लो आ गई मुसीबत। Here comes the trouble. Next sentence is मुझे वो वहां कहीं नहीं मिला। इसको इंग्लिश में बोलेंगे I didn't find him anywhere there. I didn't find him anywhere there. मुझे वो वहां कहीं नहीं मिला। मुझे वो वहां कहीं नहीं दिखा। I didn't find him anywhere there. Next sentence is मैं इंग्लिश सीख कर ही रहूंगा। इसको इंग्लिश में बोलने के दो तरीके हैं guys. First one is I will definitely learn English. I will definitely learn English. मैं इंग्लिश पक्का सीखूंगा, जरूर सीखूंगा, सीख कर ही रहूंगा। I will definitely learn English. या फिर आप बोल सकते हो I will learn English come what may. I will learn English come what may. मैं इंग्लिश सीख कर ही रहूंगा चाहे जो हो जाए। कम what may का मतलब होता है चाहे जो हो जाए या फिर चाहे कुछ भी हो जाए। मैं इंग्लिश सीख कर ही रहूंगा चाहे जो हो जाए। I will learn English come what may. Next sentence is जिससे पूछा जाएगा सिर्फ वही जवाब देगा, या फिर जिससे मैं पूछूंगी सिर्फ वही जवाब देगा और कोई नहीं। इसको इंग्लिश में बोलेंगे only the person asked will answer. Only the person asked will answer. जिससे पूछा जाएगा सिर्फ वही जवाब देगा। Only the person asked will answer. या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो the answer will be given only by the person asked. The answer will be given only by the person asked. जवाब उसी व्यक्ति के द्वारा दिया जाएगा जिससे सवाल पूछा गया हो। The answer will be given only by the person asked. Next sentence is मुझे समुद्र के किनारे बैठकर सूरज डूबते हुए देखना बहुत पसंद है। थोड़ा लंबा सेंटेंस है, चलिए देखते हैं इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कैसे करेंगे। फर्स्ट वाला तरीका है I love to watch the sunset sitting by the sea shore. I love to watch the sunset sitting by the sea shore. Sunset means सूरज डूबना और सी शोर का मतलब होता है समुद्र का किनारा या फिर समुद्र का तट। मुझे समुद्र के किनारे पर बैठकर सूरज डूबते हुए देखना बहुत पसंद है। I love to watch the sunset sitting by the sea shore. या फिर आप ऐसे बोल सकते हो I love to sit by the sea shore and watch the setting sun.
I love to sit by the sea shore and watch the setting sun. मुझे समुद्र के किनारे पर बैठना और सूरज डूबते हुए देखना बहुत पसंद है। I love to sit by the sea shore and watch the setting sun. Next sentence is, तुम्हारे बाप का क्या जाता है? इसको इंग्लिश में बोलने के दो तरीके हैं guys. First one is what goes of your father. What goes of your father, तुम्हारे पापा का क्या जाता है। What goes of your father. या फिर आप बोल सकते हो what does your father lose. What does your father lose, तुम्हारे पापा का क्या जाता है, तुम्हारे पापा क्या खोते हैं। What does your father lose. Next sentence is, माफ कीजिए मैंने आपको पहचाना नहीं। इसको इंग्लिश में बोलेंगे sorry I didn't recognise you. Sorry I didn't recognise you. Next sentence is, कल रात मैंने एक डरावना सपना देखा। इसको इंग्लिश में बोलेंगे I had a nightmare last night. I had a nightmare last night. Nightmare यानी कि डरावना सपना। और गाइस जब भी हम सपने को देखने के बारे में बात करते हैं तो हम सी अ ड्रीम नहीं बोलते। सी अ ड्रीम या फिर सी अ नाइटमेयर ये बिल्कुल गलत है ग्रामेटिकली। ड्रीम के साथ हमेशा हैव वर्ब का यूज होता है। हम हमेशा बोलते हैं आई हैव अ ड्रीम, और अगर पास्ट में बोल रहे हैं तो आई हैड अ ड्रीम। यहाँ पर डरावना सपना देखने के बारे में बात हुई है तो इसको हम बोलेंगे I had a nightmare last night. Next sentence is, ढंग से बात नहीं कर सकते क्या? इसको इंग्लिश में बोलेंगे can't you talk in a manner. Can't you talk in a manner, क्या तुम ढंग से बात नहीं कर सकते? Can't you talk in a manner. In a manner means ढंग से या फिर तमीज से। Last sentence of the day is, उसने सारी हदें पार कर दी। इसको आप तीन तरीकों से बोल सकते हो। First one is he crossed all limits. He crossed all limits. या फिर आप बोल सकते हो he crossed all boundaries. He crossed all boundaries. या फिर आप बोल सकते हो he overstepped all boundaries. He overstepped all boundaries. उसने सारी सीमाएं लांघ दी, सारी हदें पार कर दी। He overstepped all boundaries. So guys that's all for today. I hope ये सारे सेंटेंसेस आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। इनमें से आपका फेवरेट सेंटेंस कौन सा था मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे कल पार्ट 20 में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।